गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज की क्लास में हम एनर्जी मैनेजमेंट यानी कि शक्ति व्यवस्थापन के बारे में चर्चा करेंगे। आ, किसी भी काम को करने में कुछ ना कुछ मात्रा में शक्ति अवश्य व्यय होती है ये हम सभी जानते हैं। यह शक्ति कितनी मात्रा में व्यय होगी इसकी गणना करना बेहद कठिन जटिल एवं मुश्किल कार्य है। समय का व्यवस्थापन करना जितना आसान है उतना ही कठिन है शक्ति का व्यवस्थापन करना। समय के अनुसार कार्य योजना तो बना ली जाती है, मगर कार्य को करने में कितनी ऊर्जा शक्ति व्यय होगी, इसका कैलकुलेशन करना आसान नहीं। क्योंकि कोई व्यक्ति यह नहीं जानता कि उस कार्य को करने में या संपन्न करने में उसकी कितनी शक्ति व्यय होगी। विभिन्न क्रियाओं को संपन्न करने में विभिन्न मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। दिन में या सप्ताह में कुछ समय ऐसा भी आता है जब गृहिणी को एक साथ ही अनेक काम करने पड़ते हैं, उस समय उसका कार्यभार अधिक होता है। इसके ठीक विपरीत दिन में कुछ समय ऐसा भी होता है जब गृहिणी को कम काम करने पड़ते हैं तथा उसका कार्यभार कम रहता है। उपरोक्त जो विवेचनाएँ हैं, उनसे स्पष्ट होता है कि समय व्यवस्थापन की अपेक्षा शक्ति व्यवस्थापन करना अधिक कठिन, मुश्किल एवं जटिल कार्य है। पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए शक्ति व्यवस्थापन करना अत्यावश्यक है, क्योंकि यह निश्चित करना कि किसी विशिष्ट लक्ष्य की प्राप्ति हेतु कितनी शक्ति व्यय होगी, इसकी जानकारी गृहिणी को होनी चाहिए। यदि उद्देश्य की पूर्ति बहुत अधिक समय व्यय करके की जाती है, तब बुद्धिमानी इसी में है कि उस उद्देश्य को छोड़ दिया जाए तथा अन्य उद्देश्य निर्मित किए जाएँ, जिसमें कम शक्ति व्यय हो तथा परिवार के सदस्यों को अधिक लाभ मिले। साथ ही घरेलू क्रियाओं को समय पर संपन्न करने में संपन्न करने या संपन्न करने के लिए शक्ति बची रहे। जैसे कि यदि गृहिणी को लौकी के कोफ्ते एवं गाजर का हलवा बनाने में अधिक समय व्यतीत होता है तो उसके स्थान पर कोई अन्य रसेदार सब्ज़ी एवं मिठाई बनाई जा सकती है, जैसे आलू परवल की सब्ज़ी, सेवई की खीर इत्यादि। शक्ति व्यवस्थापन का अर्थ हम इस तरह से ले सकते हैं कि सुविधापूर्वक एवं संतोषजनक तरीके से कार्य संपन्न करना ताकि थकान उत्पन्न नहीं हो। साथ ही कार्यकर्ता या गृहिणी को मनोरंजन, विश्राम एवं अन्य क्रियाकलापों के लिए शक्ति बची रहे। किसी काम को करने में कितनी शक्ति व्यय होगी, यह उस कार्य को करने के ढंग पर भी निर्भर करता है। शक्ति व्यय होने से थकावट महसूस होती है। थकावट का अर्थ उस स्थिति से होता है जो व्यक्ति की कार्य क्षमता में कमी ला देता है। अतः क्रियाओं की योजना इस प्रकार से बनानी चाहिए ताकि बिना थके, कम शक्ति व्यय किए अधिकतम कार्यों को संपन्न किया जा सके।
जो पारिवारिक जीवन चक्र की विभिन्न अवस्थाएँ हैं, इनमें शक्ति की मांग अलग अलग होती है। पारिवारिक जीवन की विभिन्न अवस्थाओं में कितना ऊर्जा व्यय होता है, इस पर अब तक का जो शोध कार्य है वो नहीं किए गए हैं। हाँ, समय व्यवस्थापन या जीवन चक्र की विभिन्न अवस्थाओं में समय की मांग का जो उल्लेख है वो बताया गया है। जैसे पारिवारिक जीवन चक्र की जिस अवस्था में समय की मांग अधिक रहती है, उस अवस्था में शक्ति की मांग भी अधिक होती है। तो जैसे हम इनको समझ सकते हैं, जैसे प्रथम अवस्था या फ़र्स्ट स्टेज है तो केवल इसमें नव विवाहित दंपति होते हैं, उनके पास पर्याप्त समय रहता है, समय की विशेष मांग नहीं होती, अतः शक्ति मांग भी कम ही रहती है। परंतु यदि दोनों ही पति पत्नी नौकरी करने जाते हैं, घर बाहर के कार्यों को स्वयं ही निपटाते हैं, तब शारीरिक एवं मानसिक शक्ति अधिक ज़रूरत होती है। इसी तरह से दूसरी और तीसरी अवस्था में पति पत्नी के अलावा बच्चों, बच्चे भी होते हैं, बच्चों का आगमन हो जाता है, परिवार में सदस्यों की संख्या बढ़ जाती है। जब बच्चे छोटे होते हैं तब उनका लालन पालन, देखभाल, खिलाने पिलाने, स्वास्थ्य, सुरक्षा आदि में अधिक शक्ति व्यय होती है, क्योंकि छोटे बालक पूर्णतः माता पिता पर आश्रित रहते हैं। इसी तरह से चौथी अवस्था में बच्चे उच्च शिक्षा प्राप्त करने हेतु महाविद्यालय, कॉलेज जाने लगते हैं। अब वे माता पिता पर आश्रित नहीं रहते और स्वावलंबी बन जाते हैं, खुद के कार्य स्वयं करने लगते हैं। साथ ही पारिवारिक एवं घरेलू क्रियाओं को संपन्न कराने में भी सहयोग देते हैं, मदद करते हैं। अतः गृहिणी का कार्यभार थोड़ा हल्का हो जाता है, इसी कारण शक्ति मांग थोड़ी कम हो जाती है। गृहिणियाँ चाहे तो घरेलू क्रियाओं के अतिरिक्त अन्य क्रियाएँ भी संपन्न कर सकती हैं इस समय में, जैसे धर्म सभा में भाग लेना, पूजा पाठ करना, अन्य स्कूल में पढ़ाने जाना इत्यादि। इसी तरह से पांचवी पारिवारिक जीवन चक्र की जो अवस्था है, संकुचित अवस्था है। इस अवस्था में बच्चे आत्मनिर्भर हो जाते हैं, उनकी शादियाँ हो जाती है। अब वे या तो माता पिता के घर को छोड़कर अपना अलग घर बसा लेते हैं अथवा माता पिता के साथ ही रहते हैं। गृहिणी भी वृद्ध हो जाती है, उसकी शारीरिक शक्ति दिन प्रतिदिन क्षीण होने लगती है, वह चाहकर भी अधिक कार्य नहीं कर पाती, अब उसे अधिक आराम की ज़रूरत होती है, अतः वह शक्ति को संचय करके रखना चाहती है। इस प्रकार संपूर्ण पारिवारिक जीवन चक्र में शक्ति की मांग घटती बढ़ती रहती है। गृह निर्माण की जो विभिन्न क्रियाएँ हैं उनमें जो शक्ति मूल्य है, जैसे गृह निर्माण की क्रियाओं में प्रयुक्त विभिन्न प्रयासों को हम निम्न वर्गों में विभाजित कर सकते हैं, जैसे मानसिक प्रयास, शारीरिक प्रयास, पद प्रयास, चक्षु प्रयास, मोड़न प्रयास इत्यादि। मानसिक प्रयास में सोचना, विचारना, तर्क करना, चिंतन करना, विश्लेषण करना, निर्देशन, याद रखना, निर्णय लेना, आयोजन करना और वार्तालाप करना इत्यादि आता है।
मोड़न प्रयास में झुकना, उठना, बैठना, एड़ी के बल बैठना, घुटनों के बल बैठना आता है। शारीरिक प्रयास में पहुँचना, फैलाना, समेटना, लिखना, उठना, खींचना, दबाना, चढ़ाना, पहुंचाना इत्यादि आता है। चक्षु प्रयास में नेत्र संचालन, पलक झपकाना, देखना, खोजना, निरीक्षण करना, दूरी एवं प्रकाश की स्थितियों में समायोजन स्थापित करना। इसी तरह से पद प्रयास में चलना, फिरना, हिलना, डुलना, खड़ा होना, घुटने मोड़ना इत्यादि आता है। विभिन्न शारीरिक क्रियाएँ जैसे खड़े होना, उठना, बैठना, शांतिचित होकर लेटे रहना, आराम से बैठना आदि क्रियाओं में कितनी शक्ति व्यय होती है, इसका निर्धारण प्रति मिनट ऑक्सीजन व्यय के आधार पर किया गया है। शक्ति के शरीर के प्रति पौंड भार के लिए पर घंटा नियुक्त किए जाने वाली ऊर्जा को बताया गया है कि कितनी ऊर्जा काम में अलग अलग कामों में लगती है। इसी तरह से जो विश्राम अवस्था है उसकी तुलना में घरेलू कार्यों में जो शक्ति मूल्य है वो भी भिन्न भिन्न होता है। जैसे आलू छीलने में जो शरीर की स्थिति क्या है, प्रेस करने में स्टूल पर बैठकर खड़े होकर या कुर्सी पर बैठकर किया जा रहा है तो उसमें जो शक्ति का व्यय है वो कितना होगा। वस्त्र टांगना, धुले वस्त्र निचोड़ना, आटा गूंदना, बेसन घोलना व अन्य मिश्रण तैयार करना, इन सभी में किस तरह का पोस्चर या शारीरिक अवस्था में वो व्यक्ति कार्य कर रहा है, गृहिणी कार्य कर रहा है, तो इन सभी में जो शक्ति व्यय है वो अलग अलग प्रतिशत उसका जो है वो व्यय होता है। धन्यवाद।